प्याज के भाव में लगातार तेजी का माहौल बना हुआ है। आवक में कमी और लिवाली अच्छी होने की वजह से बाजार में सुधार देखी जा रही है। तो क्या है तेजी की वजह और कैसा रहेगा आगे का बाजार, जानेंगे पूरी रिपोर्ट। नमस्कार, मैं हूं शिवांगी। आज है 30 सितंबर और आप देख रहे हैं एमसूरवा एग्रो का डिजिटल पेज। तो सबसे पहले बात करते हैं दिल्ली आजादपुर मंडी की। तो आज कुल 90 गाड़ी के करीब प्याज बिक्री के लिए खड़ी है। प्याज को फिलहाल स्टॉकिस्ट्स द्वारा खरीद कर स्टॉक किया जा रहा। सुपर क्वालिटी की लिवाली नासिक की मंडियों में काफी ज्यादा देखने को मिल रही है। अब बात करते हैं अलग अलग मंडियों और राज्यों के प्याज के भाव के बारे में। तो नासिक प्याज मंडी में एकदम सुपर क्वालिटी की बात करें तो 1700 तक नीलाम किया गया। वहीं सुपर क्वालिटी की बात करें जो कि अरब के देशों में ज़्यादातर एक्सपोर्ट किया जाता है, वो 1500 से 1700 तक देखने को मिल रही। डबल पट्टी मीडियम साइज का भाव 1500 से लेकर 1600 तक देखने को मिल रहा है। वहीं पे अगर बात करें मीडियम क्वालिटी की, जो कि मलेशिया, इंडोनेशिया, श्रीलंका जैसे देशों में निर्यात किया जाता है, वो 1400 से लेकर 1500 रुपए प्रति क्विंटल देखने को मिली। मीडियम मोटा प्याज जहां पे जो कि बिहार, उड़ीसा, उत्तर प्रदेश में ज्यादातर सप्लाई किया जाता है, उसका भाव 1200 से 1300 रुपए प्रति क्विंटल दर्ज की गई। अब अगर हम बड़े साइज की हल्की क्वालिटी की प्याज की बात करें तो वो 1100 से 1200 तक इसका भाव देखने को मिला। गोल्टा प्याज जहां 1100 से लेकर 1300 तक मंडियों में देखने को मिल रही है, तो वहीं गोल्टी प्याज की बात करें तो उसका भाव 900 से 1000 तक है। बात करते हैं तेजी मंदी की, तो बाजार में भी आज तेजी देखने को मिली है। महाराष्ट्र के साथ साथ अब मध्य प्रदेश की मंडियों में भी बाजार तेजी के साथ कारोबार करता हुआ दिख रहा है। बाजार में अगले हफ्ते डिमांड बनी रहेगी, जिसके चलते भाव में भी तेजी बनने रहने की उम्मीद है। पुणे प्याज मंडी की बात करें तो एक दो लॉट 1500 तक बिकी, तो वहीं एवरेज क्वालिटी की बात करें तो 1000 से लेकर 1400 तक रहा। मध्य प्रदेश में जहां सुपर क्वालिटी तेरह रुपए से लेकर पंद्रह रुपए प्रति किलो तक बिकता हुआ दिखा, वहीं एवरेज क्वालिटी नौ रुपए से लेकर बारह रुपए तक के भाव पर ट्रेड कर रहा। अब बात करते हैं दूसरे राज्यों की, तो साउथ की मंडियों में 1800 से लेकर 2000 तक देखने को मिल रही है और मीडियम साइज की प्याज 1700 से 1900 तक देखने को मिल रहा। बिहार की मंडियों में जहां अच्छी क्वालिटी के प्याज 1400 से लेकर 1600 तक बिकता हुआ नजर आया, वहीं बंगाल की मंडियों में 1500 से 1700 तक का भाव देखने को मिल रहा। दिल्ली आजादपुर मंडी में नासिक के ही प्याज 1700 से लेकर 1900 तक रुपए सुपर क्वालिटी के प्याज बिकता हुआ दिखा है। वहीं मध्य प्रदेश के प्याज 1600 से 1800 तक के भाव पर आज बाजार खुला है। बात करें लहसुन की, तो नई ऊटी लहसुन का भाव 2000 से लेकर 2500 तक नीलाम किया जा रहा। वहीं देसी मीडियम 1500 से लेकर 2000 तक के भाव पर ट्रेड कर रहा। हल्की क्वालिटी 500 से लेकर 1500 तक देखने को मिल रहा। बाकी और कोई भी रिपोर्ट निकल कर आती है तो आप तक जरूर पहुंचाएंगे। तब तक के लिए बने रहे हमारे साथ।